हालो नमस्कार मित्रों प्रुशी चिन्तन चैनल में आपका हार्दिक स्वागति आज का चेप्टर है जीवन चलने का नाम शर्ला नाम के एक मैला थी रोज जुआ और उसके पती सुबह ही काम पर निकल जाते थे दिन बर पती ओफिस में अपना तारगेट पूरा करने की देडलाइन से जुटते हुए साथियों की होड का सामना करता था बोस से कभी प्रसंस दातों मिली नहीं और तिखी कटीली आलोचना चुपचाप सहता रहता था पत्नी सला भी एक प्राइवट कंपनी में जोब करती थी वह अपने ओफिस में दिन बर परेशान रहती थी एसी ही परिशित्नयों में से चुट कर शरला लोडती है काना बनाती साम को घर में प्रवेश करने की बच्चों को वे दोनों नाकाडा उने के लिए डाडते थे पति और बच्चों की अलग-अलग हर्माई से पूरी करते करते बदहवास और चित-चिलियों हो जाती है घर और बहार से सारे काम उसी की इमिद्दारी है ठक हार कर वह अपने जीवन से निराश होने लगती है उदर प्रतित दिन खुखार होता जा रहा है बचे विद्रोई हो चलते है एक दिन सलाने घर का नल खड़ा हो जाता है उसने प्लंबर को नल ठिक करने के लिए बुलाया प्लंबर ने आनेक में देर कर दी उचने पर बताया कि साइकल में पंचर के कार्ण देर हो गई गर से लाया खाना मिट्टी में गीर गया दिल मशिन खड़ा हो गई जेव से परशो गीर गया इन सब का बोज लिए वह नल ठिक करता रहा था काम बुड़ा होने पर मैला को दया आ गई और वह उस गारी में छोड़ने चली गई प्लंबर ने उस बहुत आदर से चाई पिने का अग्रक किया प्लंबर के घर के बाहर एक पेड़ था प्लंबर ने पास आकर उसके पत्तों को सलाया चुमा और अपना ठेला उस पर टांग दिया घर में प्रवेश करते ही उसका चैरा खिल उठा बच्चों का प्यार किया मुश्राती पत्नी को उसने वरी ड्रस्टी से देखा और जाई बनाने के लिए कहा चलावद देखकर हिरानी कि बाहर जाकर उसने पर प्लंबर ने बताया यह मेरा प्रेशनिया दूर करने वाला पैड़ है मैं सारी समस्याओं का बोजरात पर के लिए एक पर टांग देता हूँ और घर में कदम रखने से पहले मुक्त हो जाता हूँ चिंता को अंदर में ले जाता सुबर जब फेला उताता हूँ तो वह विशले दिन से नहीं हलका होता है काम पर काई परिश्मयाईयों आती है पर एक बात पकी है मेरी पतनी और बचे उसके अलग ही रहे यह मेरी कोशिस रहती है इसलिए इन समस्याओं को बाहर छोड़ आता हूँ प्रातना करता हूँ कि बगवान मेरी मुझे लिए आसान कर दे मेरे बचे मुझे बहुत प्यार करते हैं पतनी मुझे बहुत देती है तो बला मैं उन्हें परिश्मयाणियों में क्या रखू उसने रहात पाने के लिए इतना बड़ा दर्शन खोज निका रहा था यह गरगर ही हकिकत है ग्रोहस्त का एक तपोबुमी है शोंसिलता और रयम खोकर कोई भी उसमें सुखी नहीं रह सकता जीवन में कुछ भी इस्ताई नहीं हमारी समस्याएं भी नहीं प्लंबल का वह समाध्दान रुक्ष एक प्रतिक है क्यों नहीं हम सब भी एक एक रुक्ष ढूंड ले ताकि घर की दहलीज पार करने से पहले अपनी सारी चिंतियाओ बाहरी टंग नहीं अए खimageची चिरी राम सर्मा आचायाची जयगर्डेव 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 जयगर्डेव